नमस्कार आप देखरें वाइट पेपर और मैं हूँ आपके साथ आश्या सर्माल चली कारिकरम की शुरवात करेंगे बताते हो चले कि विधान सभा चुनावों को लेकर काउंट टाउन अप शुरू हो चुका है जहां पर जम्मु कश्मिर विधान सभा की 24 सीटों पर कल 210 करोड़ पती हैं लेकिन 36 पर क्रिमिनल केस भी हैं बड़ी अपडेट महभूबा मुफ्ती की बेटी इलतेजा भी पहली बार चुनावी मैदान में हैं और कल साथ जिलों की 24 विधान सभा सीटों पर यहां वोटिंग होनी है और 219 कैंडिडेट्स में 9 महिलाएं और 92 इसला करेंगे बड़ी अपडेट आपके सामने जहां पर आब आप देखिए काउंटडाउन शुरू हो चुका है अनंतनाक की सबसे जादा सीटे हैं जिसमें 7 सीटों पर कलमतदान होना है और सबसे पहले फर्स्ट फेस की 24 में से 8 सीटे जमू डिवेजन 16 सीटे कश्मिर घ साथी में है और सबसे ज़ादा अनंतनाक की अंदर सीटे हैं जो की 7 सीटे और सबसे कम दो-दो सीटे यहाँ पर शोपिया और रामबन जिले की अंदर है और बताते चले लगातार आप देखिए यहाँ पर PDP के सबसे ज़ादा 18 केंड़ेट्स जो हैं वो करोड़ पती बता रहेगी क्योंकि इस बार होट सीट की अगर हम बात करें तो देखिए बिज बिहारा होट सीट में आती है कुलगाम आती है उसके साथ साथ अनंतनाक सीट यहाँ पर होट सीट में आती है और साथी लगातार आप देखिए जस तरह से बड़े चहरे भी इस बार मैदान में है जिसमें पुलवामा हॉट सीट है और जमु कश्मिर में तीन फेस में ये वोटिंग होनी है लेकिन फैलाल इससे पहले आपने देखा 87 सीटों पर चुनाव हुआ था लेकिन अब परिसी में के बाद 2024 में 90 सीटों पर चुनाव होना है और जमू कश्मिर विधान सभाच चुनावों की अगर हम 2024 की बात करते हैं जिसमें आप देखिए कुल वोटर्स यहाँ पर 87 दिशन अमलाब छुन्य नौल लाक हैं जिसमें 44 दिशन अमलाब 46 लाक पुरुश हैं 42 दिशन अमलाब 62 लाक महिला हैं और 3 दिशन अमलाब 71 लाक फ पूरी तरह से आप देखिए सुरक्षा विवस्था चाक चौबन कर दी गई है इस बीच में पांपोर इलाके के अंदर भी आप देखिए BJP और नेशनल कॉन्फरेंस सामने सामने रहने वाली हैं त्राल के अंदर की बात करें तो कॉंग्रेस और PDP राजपूरा की बात करे तो यहाँ पनेशनल कॉन्फरेंस और BJP और PDP के बीच में मुकाबला यानि कि काफी लंबे लिस्ट है लेकिन उस बीच में आप देखिए कल जब चुनाव होते हैं तो किस तरह की सरगर्मिया रहती हैं क्योंकि पहला फेस है और उसके बाद बढ़ चड़कर जिस तरह से ल लोग अपना नोमाइंदा चुनने जा रहे हैं क्योंकि पहले प्रधान मंत्री के नाम पर वोट डाला गया या फिर आप देखिए विकास को चुना गया लेकिन इस बार जो विधान सबाद चुनाव होने वाले हैं फेस पर चुनाव होने वाला है कि आपका नोमाइंदा लगातार सरकार की तरफ से ओपोजिशन पार्टियों पर हमला ही किया गया है लेकिन कल फर्स फेस का चुनाव है 24 सेटों पर कल वोटिंग होनी है आशा जी आपका अभार मैं अक्सर कहता हूँ यह निरलजता का अमरत काल है जूटों की बयार है और जनता को धिक भ्रहमित करने का हर चंद और हर मुमकिन परियास मैं पूछना चाहता हूँ भारतिय जनता पार्टी आखिर किस बिना पर अपनी राष्टवादिता की दुहाई देती है आज तो अलताब उकारी ने भी साफ कर दिया कि वो जमात के उन लोगों को सपोर्ट करेंगे जो बतौर इंडिपेंडिट कैंडिडेट खड़े है और अलताब बुखारी तीसरी तरफ सज्जाद लोन चोथा गुवारा जो पूट गया गुलाम नभी अजाद साहब का नाम में दूंगा तो अब जमाते इसलामी आखिर सत्ता का लोलुक और सत्ता की पूप में इतना मदान्द होकर भाजपा अपने मुल्यों से समझोते पर सम प्राधार नहीं है और ये भी ठीक है कि अभी हाल संपन हुए लोकसभा चुनाओं में इनकी मजाल नहीं हुई वहां से कैंडिडेट देने की पर फिर ये राष्ट वादिता की दुहाई किस बिना पर देते हैं एक तरफ जमाते इसलामी को पानी पीपी कर भाजपाई कोस् और अब प्रोक्ष रूप से सप्ता हासिल करने के लिए किसी भी हग तक जा सकती है भाजपा भाजपा जवाब दे आर्टिकल 370 पर और चोटे-चोटे मसले मिसाइलों पर ये कोंग्रेस को घेरने को आजे जी जवाब दीजिए गाजे जी चोटी-चोटी बातों पर मेरे को आ रहे हैं मेरी आपके पास आ रहे हैं जी जी बोलिए फ्लीज तो हम इसलिए अपने राश्रवाद की दोहाई दे रहे हैं क्यूंकि हम किसी पजल अनसाली के साथ यूएस में जाकर नहीं मिलते हैं जो आई-एस-ई का एजेंट होकर बात ग्रोदी गत्विदी करता हम रोहित शर्मा को सिर्फ इसलिए नहीं दुर्विवार उसके साथ करते हैं क्यूंकि वो भारतिया पत्रकार है और वो नेता प्रतक्ष से यह पूछना चाहते हैं कि बंगला देश में माइनॉर्कीस के साथ जो अन्याई हुआ है आप क्यूं चुप रहते हैं हम इसलिए अपनी राश्रवाजिता को प्रमानित करने की कोई आलशक्ता नहीं है हम डॉक्टर कालंग सिंग की दोरा ये लिखी पूस्तक में जो उन्होंने कॉंग्रेस का किस तरह से नेशनल कॉंफरेस के पिशलगु पार्टी बनने का इतिहास वो बताते हैं मैं आपको द्यान दिलाना चाहता हूँ और मेरे बहुत ही कादिल मित्र हैं कॉंग्रेस से आज प्रवक्ता आये हुए हैं उनको 26 जुलाई 1984 की यार दिलाना चाहता हूँ जब इन्होंने नेशनल कॉंफरेस की चुनी हुई सरकार को उटिला कर और उन पर जो जो आरोप लगाए हैं वाइट पेपर 112 पेज़ूं का छापा लेकिन उसको पब्लिक के सामें नहीं रखा और उस पर जो जो आरोप लगाए उनको देश दोही बताया उनको ये बताया क लिए 370 पर नहीं बोलते हैं ये नेशनल कॉंफरेस की उस ब्र Papa पर प्योंच नहीं बोलेंगे जो कहते हैं कछिनी बortens वेरीयर व्हांनल पर हमें मंझूद नहीं है और उसी तरह से आप देखिना मैनेफेस्टों पर बोलती है तो फिर उसका खामयाता देश में भुगतना पड़ेगा किसने नहीं को ला इंजीनियर रशीद पर हम इंजीनियर रशीद को देश व्रोधी मानते हैं वह आतंक्वाता समर्थ तक है और उनकी जगह सबको घेरने की कोशिश होती है लेकि इंजीनियर राशीद का कहीं ना भी नहीं आता मैं कह रहा हूं कि हम उसको राश्ट्र विरोधी मानते हैं और उस पर अगर केस किया वह इनकी सरकार में अधर्ष जी जस तरह से अब अपनी अपनी उपलब्दिय गिनाने की बाते हो रही है आप सुन रहे हैं दोनों पार्टियों को कॉंग्रेस को भी आपने सुना और बीजेपी को भी कल पहले से फेस का चुनाव है जनता अपने जहन में किस तरह की बाते रखे और फिर उसके बाद वोट करें क्यूंकि जनता जनारधन है जनता कल वोट डालने जाएगी और इन सब के भागय का फैसला होगा आदर्स जी इमरान देखें आशा जी कल चौबिस कोंशियोंसिस में पहले फेस में एलेक्शन होने वाले हैं मैं अपने वोटर्स से यही गुजारिश करूँ गा कि जिन सरकारों ने इस देश इस स्टेट के लिए जो काम किये हैं उनको मज़र नज़र रखते हुए और जो अपना मैनिफेस्टो दिया है आगे उसको देखते हुए आज हर इनसान को बढ़ चड़के अपना वोट कास्ट करना चाहिए इस्पेशली मैं उन वोटर्स से आज गुजारिश करना चाहता हूँ जो पहली बार वोट कास्ट करने जा रहे हैं और मुझे यह उमीद है कि उ वोटर्स ने जो अठारा उननीस साल के जो पहली बार असेम्बली एलेक्शन में वोट कास्ट करने जा रहे हैं उन्होंने अपने बड़े बज़र्गू से डिसकेशन किया होगा उन्होंने अपनी सरोनिंग्स पर रिसर्च की होगी कि पिछले दस साल से पहले यहां पे हला क्या थे एंप्लाइमेंट के हलाथ क्या थे महंगाई के हलाथ क्या थे बाकी बिजनस के हलाथ क्या थे और आज यहां पर क्या हला थे आरे वारे जग्दी उन सब चीजों को मद्द नजर रखते हुए उन लोगों को आज उस पार्टी को वोट करना चाहिए जो आज जिनों उनके लिए काम किया है और जैसा कि national conference में आज भी उनके लिए एक अच्छा मंशूर लेकर आई है उसके लिए उनको वोट करें ठीक है बागी रही बात हो गई अब मुल्दे पर आते हैं ना कि अच्छा जी यहां तक national conference कांग्रेस का सवाल है वह उसे को गेरना बनता है चुनाब है चुनाब में नी गेरेंगे तो कब गेरेंगे यही तक समय है ंच्छा जाए को अच्छी तरस घैरेंगे और आपने हांग में बोड करवाने की कुश्शन करेंगे लेकिन सबसे बड़ सबस्क्राइब और अभी तक हमारे जम्मू कश्मीर के अंदर बड़ी कितना भी परचार होता रहा जितने भी चुनाफ की चर्चा उतरी बड़ा एक शांती पूर्वक निकला है और जो हमें यह भी आशा करते हैं कि यह वाकी के चर्ण भी इसी तरह शांती के साल जम्मू कश करने जाएंगे और उसके बाद अपने नुमाइंदों को चुड़ने की कोशिश होगी करते हैं क्योंकि लोकसभा का अपने वोट डाला खेंदर के अंदर वो पहुंच गया लेकिन आप यहां पर वोट होगा आपके नुमाइंदे के लिए पिल्कु सही कहे रहे हैं आप अलग सा चुनाव इसमें तो जमू परविस की बात करें तो साथ फार्मर जो मिनिस्टर हो उनकि वविश्टा पे लगा हुए और यह पहला हमारा बाति जन्ता पर्टी का चुनाव कह सकतें और पहला चरना एक फीमिल कांडिड़ वी रहूं दो फिमील कंडिएट है निस्तिल Κांफरेंस थे अपनी टेड़ को पुझा ठाकूर को उता रहा है पादर्राग सेरा शनके सरह के कि एक निटनी वी वोटर्स है और बजुरकु जो जो मश्वरा करने क्या मश्वरा करेंगे बजुरकु तो पता ही कि यह पाद ही बाद में हुए है जब बड़ी मुश्कल चीज अग कि अन्य वाला जो कश्मीर है उन में यह बच्चे बड़े हो गए वह बच्चे जवान क्योंकि जमूर डिविजन की अगर हम बात करते हैं आदर्श जी तो सुनील शर्मा है पुझा ठाकुर है शगुन परिहार जो पहली बार चुनाव लड़ने जा रही है सदात कितलू है और उनके साथ शक्तिराज परिहार है जीम सुरूरी है सजाद शाहीन है विकार रसुल कर दो कि यह राष्टवाधिता का उल्हाना दे रहे थे इन्होंने इल्हान उमर का चिकर किया तो बता दो कि वह इस दुनिया के सबसे बड़े देश के सांसर हो और यह बात कर रहे हैं पत्तरकारों की 159 यह स्कोर है हमारा 21 देश हम से पीछे हैं जिसमें इतोपी और जमाल कि जना कुछ तो सोचिए और सवाल क्या पूछा मैंने आपसे अभी आप इंजिनियर रशीद को बड़ा अपने तलक शब्दों में बोला मैं पूछता हूं जमानत कैसे मिल जाती है एक अक्तूबर को आखिर जैसे राहूर जी को मिली जैसे राहूर जी को मिली किस तरीके अब मैं सही बता दूँ आपको बड़ी दुख के साथ कहना पड़ता है इस देश के सरवोज समयधानिक पर बैठे मानिके परधान मंतरी डोटा में जाकर कहते हैं हमने आतंगबात पर काभू पा लिया और अट्राइज जी जवाब देशी नहीं होगया अबिजी समय का व् लोग है उसे समर्थन लेने वाले लोग है जग्दीर जी नेशु आपके परफिल्स परड़ी की प्रपक्ता है लोग वोगु के जीने के बाद आपके इवनान जी को तरह से नहीं अचैसे नोजुआनों को पूछना चाहिए बुदर्गों से कि किसने शाइरे कश्मे मैजूर को भिरतार किया ने गाउन में दपन नहीं होने दिया कि इस तरह से इंट्रॉट करेंगे तो फर सुनेंगी कैसे इमरान जी एक सकंद सुन लेजे थोड़ा सा प्लीज प्लीज गुजारीशे थोड़ा से सुन लेजे ताकि लोगों पते चले अपना फोर फंट लेका मोगा मिलेजुज अशा जी बदकिस्मती की बात यह है कि कल वोटिंग है पहले फेस्स की दस साल के बाद चुनाओ हो रहे हैं दस साल में बाचपा ने यहां पर डिरिकली इंटरिकली हकुमत की है आज इनको अपनी development गिनानी चाहिए थी इनको अपने progress card देना चाहिए था कि हमने इन दस सालों में यहां पर क्या किया लेकिन बतकिस्मति की बात यह है आज भी ये उसी हिंदुस्तान पाकिस्तान मंदिर मस्जिद पे आतंगवाद पे इस पे उस पे बात कर रहे हैं आज इनको ये बोलना चाहिए था जमो कश्मीर के लोगों को कि हमने आपको पिछले 10 साल में कितना रोजगार दिया कितना बिजनस कराया हमने यहँप कितनी बाहर से इन्वेस्मेνट्स लाई जो हलाथ पहले यहां पर नहीं थे अब हमने क्या किया बहुत क्या की इस तरह से काम चल रहा है विकास की मुद्य को गिनकर यहां पर जीता जाएगा है देखे मैं आ को बताता हूं एक मिनेट मुझे जवाब लेने दीजिए क्या विकास की बातों को उप्लब दियूंगे उठाएंगी एक उठाता है दूसरी दूसरे पर उठाता है लेकिन दस सालू में इन सब के रोल क्या-क्या रहे मुझे तो इस बाक है जिदीब ची हमारे बड़े अच्छा बित्तर है कि हम और हम क्या करें पहले एक है कांग्रेस की ओँर्ड इन के साइब नमपर 2 पे आ रही है नेशनल कंफरेंस और आपको तलका मुकदर का सकंदर समझ रही है वो समय रही है कि हमने यहां पर हकूमत बना रखी है वो किसी ना किसी तरीके से पार्टिय को निचा दिखाना की कुछ दिकार रहे हैं लेकिन सबसे बड़ी बात है आज जो डिबेट हमें करने चाहिए थी का कल के पॉलिंग की ओपर बात सब्सक्राइब बताया लेकिन यहां आके भी आप दूसरे की बाल नहीं सुनते है यह थोड़ा सा दुख लगता है तो उसमें हमने पिछले खासकर पांच वर्शु में और 2014 के बाद भारती जंदा पार्टी की केंदर सरकार में क्या क्या किया वो सारी हमने यह बताया कि हमने यहां पर सड़कुं का जाल बिछाया इंफ्रास्ट्रक्चर को इतना इंप्रूब किया है यह हमने बताया है लेकिन हमारे सामने क्या का उन्हों ने कहा कि हम 1913 से पहले की लाएंगे और कॉंग्रेस उसकी चुप उस पर चुप बैट चलिए इम्रान जी जवाब दीजिए जगदीप जी आप दीजिए पहले तो दोनों पार्टियों का एलाइन्स तो है लेकिन एक बूश्य को समर्थन नहीं रहे हैं मैंफेस्टों का समर्थन तो करती है लेकिन म अबना चुके हैं ठीक है जगदीप जी पहली तो बात मैं पड़ी हैरत में हूँ इतने वरिष्ट पतरकार हैं अगर ये कुछ कहने भी लगी तो क्या कहना चाहते कि जगदीप सिंग आम आदमी पार्टी में थे आज इसमें आगए ये तो पहली व्यक्तिकत टिपनी है दूसरी बात जनाब आम आदमी पार्टी व बड़ा सम्मान है मेरी नजनो में का ये अभी कह रहे थी जी एंस लिया अरे भाई साथ इतना बड़ा जूट आप सरे चैनल बोल रहें एंस जम्मू के लोगों ने लड़कर लिया महाराजा हरी सिंग जी की चुटी लड़कर ली और आशा जी एक बात आज आज आपके मैं आरिव आरिव मैं आप सुन तो लोगों को रोज एक पार्ट पड़ाया जाए है ना जगदीब जी आपने अपने शब्दों का चैन तो तरीके से कर सकते हैं ना शब्दों का चैन सिर्क से करिए बस अरे भारती जी इस ना दवे बोलने तो दीजिए क्यों बता रहा हूं मै अगर भाजपा को गोट नी दिया तो मंदिर और शिवाले बंद हो जाएंगे पुरानों के स्वर बंद हो जाएंगे माराजा सिंग की चुटी कैंसल रही है यह शर्मनाक नहीं है उसमें क्या गलत है उसमें मुझे बता है यह जब आप सरकार में थे आप तो पूछिए यह पत्रकार है क्या यह सही है आप ने करके दिखाया यहां और आप शंक्राइब और आप चुप पैंदेशन एफ्ट अफ इंडिया पूलता है इसी बात को इसी बात को देके का आपने का विद्टिकत क्या विद्टिकत नहीं किया इम्राद जी के ओग रही हो गया जी आप जगदीब जी सवाल यही उठा रहे है और हर एक पाटी यही सवाल उठा रही है कि नेशनल कांफरेंस पाटी जो मनफस्टों लेकर आई है उसके समर्थन में आप लोग खड़े हैं कि नहीं आपका स्टांड जाना चाहते थे लेकिन अभी तक चुपी साधी यह कॉंग्रेस पाटी कर से लाइंस आप लोगों ने किया है तो फिर मेनफेस्टों पर खुल कर क्यों नहीं बात कर रहे है क्योंकि आपको पता है कि पुरे देश के अंदर उसका खामियाजा भूगतना प है ठीक है जिस पर आप बार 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 पूचे के मतलब माइन ही नहीं सवाल कि इम्रान जी इस वक्त कल पूलिंग है फुस्ट फेस की मैं इन सब बहस में इस वक्ते आपने अपने वोटरां से चलिए बहुत बहुत धन्यवाद इम्रान जी जुड़ने के लिए जगदीब जी आपका भी अजय जी आपका भी और आदर्स जी आपका भी तो फिलाल कल पहले चरण का चुनाव है आम जोनेता बहुत समझदार है कि उसे अपने वोट का कास्ट किस तरह से करना है वोट का इस्तेबाल किस तरह से करना है भारी तादात में घरों से बहार निकलिए और वोट का इस्तेबाल कीचिए फिलाल देख दो रहे ही तारिकर